आईपीएल का चौदहवां मुकाबला मुंबई इंडियंस और RajsthanRoyals के बीच वानखेड़े के मैदान पर खेला जाएगा। मुंबई के होम ग्राउंड पर यह पहला मुकाबला होगा और वह पहली जीत की तलाश में उतरेगी। अब तक खेले गए दोनों मुकाबले में उसे हार का सामना करना पड़ा है। पहले मुकाबले में हार्दिक की टीम को गुजरात टाइटंस से हार का सामना करना पड़ा था, जबकि दूसरे मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद ने 31 रन से हराया था। टीम की कमान Hardik Pandya के हाथों में है और अब तक हुए दो मैच में उन्होंने अपनी कप्तानी से सबको निराश किया। बल्लेबाजी में कप्तान हार्दिक के बल्ले से फिनिशिंग टच नहीं आ रहा है। उनका स्ट्राइक रेट भी टीम को लिए चिंता का विषय है। दूसरी तरफ अगर राजस्थान की बात करें तो टीम जीत के रथ पर सवार है और अब तक खेले गए दोनों मुकाबले में उसे जीत मिली है। राजस्थान ने पहले मुकाबले में लखनऊ को और दूसरे मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स को हराया था। हेड टू हेड की बात करें तो मुंबई इंडियंस का पलड़ा भारी रहा है। अब तक दोनों टीम के बीच कुल 28 मुकाबले हुए हैं, जिसमें 15 बार मुंबई को जीत मिली है और 12 मैच में राजस्थान ने बाजी मारी है। एक मुकाबला बिना किसी परिणाम के खत्म हुआ। यही कारण है कि मुंबई और राजस्थान की टीम जब भी खेलती है तो एक रोमांचक मुकाबला देखने को मिलता है। लेकिन मुंबई ने पिछले पांच में से चार बार राजस्थान को हराया है। मुंबई इंडियंस ने इस मैदान पर 78 में से उनचास मुकाबलों में जीत हासिल की है। राजस्थान ने अपने पहले मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स को, दूसरे मैच में दिल्ली कैपिटल्स को मात दी है। दोनों ही मैच में राजस्थान के गेंदबाजों ने स्कोर का सफलतापूर्वक बचाव किया है। इसलिए मुंबई इंडियंस के खिलाफ मैच में राजस्थान शायद ही अपनी विनिंग कॉम्बिनेशन से कोई छेड़छाड़ करना चाहेगी। टीम के लिए रियान पराग ने पिछले दोनों मैचों में रन बनाए हैं। वह दो मैचों में अब तक 127 रन बना चुके हैं और मुंबई के खिलाफ भी टीम को उनसे ऐसे ही प्रदर्शन की उम्मीद होगी।